नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Guruji world exam study platform में। राष्ट्र हित में शिक्षा, this Dheeraj Dwivedi from Guruji world. दोस्तों, आज की है वीडियो हिंदी पर आधारित होगी। आप सभी को पता है कि हिंदी की 10-10 मिनट की वीडियोस में हम पूरी हिंदी को शून्य से शिखर तक पढ़ा रहे हैं। प्लेलिस्ट आपको नीचे मिल जाएगी। दो से तीन क्वेश्चंस एग्जाम में विराम चिन्हों से बनते हैं, जो आपको पूरी तरीके से आज के बाद विराम चिन्हों से संबंधित कोई भी परेशानी नहीं होगी। अब चलिए हम स्टार्ट करेंगे। इस वीडियो का नाम है सुपर फास्ट एक्सप्रेस वीडियो। अगर आप वाकई में हिंदी में पूरे में पूरे नंबर चाहते हैं, पूरा हिंदी को डिटेल में पढ़ना और पूरी तरीके से ऑल चैप्टर के टेस्ट लगाना चाहते हैं, तो आप सभी चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अब हम चलेंगे, एक पेन एक कॉपी ले लीजिएगा। अगर वीडियो क्लिक किया है तो सभी से कहेंगे बस इतनी बात कि अधूरा ज्ञान मत लेना मेरे भाई, लाखों में पीछे हो जाते हैं जब एक नंबर की परेशानी होती है। इसलिए आज विराम चिन्ह की बारी है। क्लिक किया है अच्छी बात है, लेकिन खत्म भी करना अच्छी बात होगी। चलिए बात करते हैं विराम चिन्ह। विराम चिन्हों की बात करें, सबसे पहले हम आपको बताएँगे कि विराम चिन्ह होता क्या है। विराम चिन्ह जिस तरीके से हम किसी डिस्टेंस डिस्टेंस को कवर करते हैं, यानी हम कहीं भी जाते हैं तो हम थक जाते हैं तो हम रुकते हैं। ऐसे ही जब हम लिखते हैं तो लिखने के बीच में हम ठहराव जो लेते हैं, यानी विराम चिन्ह का अर्थ होता है ठहराव। अगर क्वेश्चन में पूछा जाए कि विराम चिन्ह का निम्नलिखित में से अर्थ क्या है, तो ठहराव, विश्राम या रुकना। अर्थात वाक्य लिखते समय विराम को प्रकट करने के लिए लगाए जाने वाले चिन्ह को ही हम क्या कहेंगे, विराम चिन्ह कहेंगे। क्लियर? अब क्वेश्चन थोड़ा सा कठिन ये बनता है यहां से कि ये बता दीजिएगा कि विराम चिन्हों को दिया किसने है, विराम चिन्ह कितने हैं, विराम चिन्ह अगर हिंदी में आए हैं वो किस भाषा से आए हैं। ये तीन क्वेश्चन बहुत जबरदस्त हैं, तो लिख लेना। विराम चिन्हों के भेद क्या हैं? श्री कामता प्रसाद गुरु जी ने इनको दिया है। इनो इनके बारे में ये बताया है कि विराम चिन्हों की जो संख्या है वो ट्वेंटी है। विराम चिन्ह कहाँ से आए हैं? वो अंग्रेजी भाषा से आए हैं। तो आपको ये पूरा नहीं लिखना है, आपको विराम चिन्ह के नीचे तीन पॉइंट बना लेने हैं। किस भाषा से आए हैं? अंग्रेजी से आए हैं। किसने दिए हैं? कामता प्रसाद ने। संख्या कितनी बताई है गुरु साहब ने? तो आपको ट्वेंटी लिख देना है। तो ये तीन तीन फैक्ट आपको छोटे छोटे पॉइंट में अपनी कॉपी में नोट कर लेना है, ठीक है ना। सारा कुछ नहीं एकदम से डिटेल में लिखना है। अब देखिएगा, चलें आगे, चलें आगे। हाँ, एक और क्वेश्चन बनता है यहां से, पिछली बार मैंने कराया एग्जाम में बहुत बार आया। चौथा क्वेश्चन ये बनता है कि अंग्रेजी भाषा से निम्नलिखित में से कौन सा विराम चिन्ह नहीं लिया गया है? तो उसमें एक विराम चिन्ह होगा जिसका नाम होगा पूर्ण विराम। पूर्ण विराम को अंग्रेजी भाषा से नहीं लिया गया है, बाद बाकी सभी अंग्रेजी भाषा से हिंदी में विराम चिन्ह आए हुए हैं और यह कामता प्रसाद जी ने बताया है और इनकी संख्या ट्वेंटी है, यह आपको याद रखना है। क्लियर? चलिए अब हम बात करेंगे दोस्तों विराम चिन्हों के प्रकार। विराम चिन्हों के प्रकार में आप ये देख रहे होगे, आप कहोगे सर क्या ये बहुत ज़्यादा हमें पढ़ने पड़ेंगे? हम आपको यहाँ पर क्या है दिखाना चाहते हैं कि आपको फटाफट हम 10 मिनट के अंदर ही सब कुछ पढ़ाने वाले हैं। ये सारे विराम चिन्ह जहां से आपसे क्वेश्चन पूछता है कि निर्देशक चिन्ह कैसा होता है, या आपसे कह देगा भैया बहुत बार क्वेश्चन पता कहां से आ जाता है, आपसे कहता है लाघव चिन्ह का जो है सिंबल क्या होता है, आपसे कह देता है रेखांकन चिन्ह का सिंबल क्या होता है, आपसे विस्मरण चिन्ह या त्रुटिपूर्ण चिन्ह कह देता है, तो बड़ा दिक्कत हो जाती है। तो सारे पढ़ लेते हैं आज। चलिए अब बात करते हैं प्रकार में सबसे पहला है अल्प विराम। अल्प विराम का चिन्ह ही पूछ लेता है, बच्चे अर्धविराम को लगाकर चले जाते हैं। अर्धविराम अलग है, अल्प विराम अलग है। तो सुनिए, जहाँ थोड़ी देर रुकना पड़े, मेरी बात समझना, जहाँ थोड़ी देर रुकना पड़े वहाँ अल्प विराम चिन्ह का प्रयोग लगाया जाता है, प्रयोग किया जाता है। आपको अपनी कॉपी में नोट्स में क्या लिखना है, अल्प विराम लिखना है, उसका चिन्ह याद कर लेना है। क्या, अल्प माने थोड़ा है ना, अल्प माने थोड़ा और थोड़ी देर रुकते हैं, अल्प विराम कहलाता है। पूरी गाथा नहीं लिखनी है आपको। उदाहरण से समझा देते हैं, एक एग्जाम्पल है जैसे राम, सीता, लक्ष्मण और हनुमान, ये सभी भगवान के रूप में पूजे जाते हैं। इनके बीच में जो लगा है ना, ये दोस्तों क्या है, अल्प विराम है। थोड़ी देर रुकना है और चिन्ह आपको याद रखना है, ये आपको बस याद रखना है। क्लियर? चलें आगे। अर्ध विराम क्या होता है? अर्ध विराम को हम कहते हैं इंग्लिश में सेमी कॉलन। सेमी कॉलन कहाँ से लिया गया है, अर्ध विराम कहाँ से आया, ये भी अंग्रेजी भाषा से आया है। जहाँ अल्प विराम की अपेक्षा कुछ अधिक देर तक रुकना पड़े, अल्प विराम क्या है, थोड़ा, अर्ध विराम क्या है, थोड़ा सा ज्यादा। मेरी बात समझ रहे ना, अल्प विराम बिल्कुल थोड़ा, अर्ध विराम बिल्कुल क्या, उससे थोड़ा सा ज्यादा, और अर्ध विराम का ये सिंबल है और अल्प विराम का केवल नीचे एक था। क्लियर? केवल आपको सिंबल रखना है और ये देख लेना है कि अल्प विराम से कम समय है या ज्यादा, तो अल्प विराम से ज्यादा समय को अर्ध विराम कहते हैं और इसका सिंबल भी यही है। जैसे एग्जाम्पल में सूर्यास्त हो गया, फिर थोड़ी देर हमने सांस ली, लालिमा का स्थान कालिमा ने ले लिया, तो ये क्या हो गया, यह है दोस्तों आपका अर्ध विराम है। अर्ध विराम क्या है, ये अर्ध विराम का दो चिन्ह लगते हैं, दो चिन्ह अर्ध विराम में है जबकि एक चिन्ह अल्प विराम में है। मैं बार बार इस चीज को रिपीट कर रहा हूं। चलिए क्वेश्चन ये बहुत जबरदस्त बनता है कि अंग्रेजी भाषा से निम्नलिखित में से कौन सा विराम चिन्ह नहीं लिया गया है। तो पूर्ण विराम अंग्रेजी भाषा से नहीं लिया गया है। जब वाक्य खत्म हो जाता है तब वाक्य के अंत में पूर्ण विराम लगाया जाता है। तो यहां से बनेंगे तीन क्वेश्चन। पूर्ण विराम का चिन्ह कैसा होता है, पहला। दूसरा क्वेश्चन, जब वाक्य खत्म हो जाता है तो हम कौन सा लगाते हैं, तो पूर्ण विराम। तीसरा क्वेश्चन, अंग्रेजी भाषा से कौन सा चिन्ह नहीं हिंदी में आया है, तो वो पूर्ण विराम। तीन क्वेश्चन बनेंगे। जैसे राम खाना खाता है, आपने वीडियो देख ली है तो मैं कह सकता हूं कि ये जब काम खत्म हो जाए तो पूर्ण विराम। मोहन स्कूल जाता है, राम खाना खाता है, ठीक है ना। चलिए उपविराम क्या है, फटाफट लिखना है, देखिए समय बिल्कुल बहुत कम है। उपविराम क्या होता है, अर्ध विराम, अल्प विराम, पूर्ण विराम, उप विराम, इन्हीं में कंफ्यूजन होता है, ठीक है। अब देखो अल्प विराम देख लिया, अर्ध विराम देख लिया, पूर्ण विराम देख लिया, सब कुछ देख लिया। उपविराम का चिन्ह क्या है? एक मात्र कॉलन होता है। कॉलन की बात करते हैं, जब किसी कथन को अलग दिखाना हो तो वहां पर उपविराम लगता है। केवल याद रखना है, उपविराम के आगे आप सेपरेशन लिख देना, यानी किसी वाक्य को अलग दिखाना ही उपविराम है। और उपविराम का हम उदाहरण आपको देते हैं, जैसे प्रदूषण एक अभिशाप। जैसे आप अपने टेंथ ट्वेल्थ में नहीं लिखते थे एक निबंध, विज्ञान वरदान है या अभिशाप, तो इनके बीच में जो आपकी दो ये विसर्ग टाइप की है ना, यही दोस्तों क्या है, यही दोस्तों आपका विराम है, जिसका नाम है उपविराम यानी कॉलन। क्लियर है? डाउट तो नहीं, कोई समस्या नहीं आनी चाहिए। चलिए आगे बात करते हैं विस्मयादिबोधक की, तो हर बच्चा जानता होगा विस्मयादिबोधक चिन्ह कैसा होता है। विस्मयादिबोधक इंटरजेक्शन कहलाता है। विस्मयादिबोधक का चिन्ह आपको विस्मयादिबोधक लिखकर आपको उसका चिन्ह लिख लेना है, ठीक है ना, केवल इतना लिख लेना है। अब आपको स्टार बना के, हर चीज स्टार में लिखना लिखना है। स्टार बना के कहा क्या लिखना है, इस वाक्य मतलब इस जो है विराम का प्रयोग क्या करना है, इस विराम का प्रयोग हर्ष और विषाद में किया जाता है, विवाद नहीं विषाद में किया जाता है, विस्मय में, घृणा में, आश्चर्य में, करुणा में, भय में। अगर ऐसे हैं जैसे अरे आप कब आ गए, ओहो ये क्या हो गया, इस तरीके के वर्ड अगर हमारे मुंह से निकलते हैं तो वहां पर विस्मय दिबोधक इंटरजेक्शन की बात करता है। यहां पर याद रखिएगा दोस्तों, उदाहरण मैं आपको देता हूं, जैसे हाय, आह, छी, अरे, साबास, साबास, आपने अच्छे नंबर प्राप्त किए, हाय वह मर गया, इस तरीके के वर्ड, हे राम, इस तरीके के वर्ड क्या होते हैं ना, हम जब निकालते हैं तो उनके बीच में जो आपका ऐसा चिन्ह लगता है, सिंबल लगता है, वो हमारा विस्मयादिबोधक है। चलिए आगे बात करेंगे प्रश्नवाचक। सभी जानते होंगे कि जब किसी से प्रश्न हम करते हैं वो हमारा प्रश्नवाचक लगता है और ये हमेशा अंत में लगता है, ये हमेशा अंत में लगता है। आपको अपने क्या लिखना है कॉपी में, स्टार बना के प्रश्नवाचक लिख लेना है और उसका चिन्ह लिख लेना है, और अपने क्या लिख लेना है दूसरे स्टार में प्रश्नवाचक चिन्ह वाक्य अंत में लगाया जाता है जब किसी से सवाल या जवाब पूछा जाता है। वह क्या लिख रहा है, ताजमहल किसने बनवाया, तो वहां पर सवाल जवाब की बात करें तो वहां पर प्रश्नवाचक का प्रयोग करते हैं। कोष्ठ, कोष्टक की बात करेंगे, जवाब दीजिएगा। कोष्टक क्या है? कोष्टक चिन्ह की बात करें तो कोष्टक चिन्ह का प्रयोग अर्थ को और अधिक स्पष्ट करने के लिए शब्द तथा वाक्यांश को कोष्टक के अंदर लिखकर किया जाता है। जैसे आपको हंसी वाली बात बताते हैं, जैसे अर्थ ज़्यादा स्पष्ट करना है, जैसे मैंने आपको एग्जाम्पल दिया था, जैसे आजकल शादी बारात चल रहा है, शादी बारात में क्या होता है, कार्ड में क्या होता है, कार्ड में लिखा होता है ये परिणय इनकी इनकी शादी है सत्रह मई, अठारह जून, दस दिसंबर, नवंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, है ना। तो यहाँ पर लिखा होता है, नीचे आपको लिखा होता है जिसको कार्ड देना होता है, तो उसमें लिखा है, देखिएगा उसमें अगर लिखा है उसमें लिख दिया मैंने धर्मेंद्र कुमार, है ना, धर्मेंद्र कुमार अगर लिखना है कार्ड में तो उधर धर्मेंद्र कुमार और उनका गाँव का नाम भैया क्या है, घर का नाम क्या है, उधर गाँव का नाम या घर का नाम पप्पू है। अब समझ गए ना मेरी बात। ये कोष्टक में ज्यादा अर्थ क्या लिख रहा है ना, अर्थ ऐसा प्रयोग अर्थ अधिक स्पष्ट करने के लिए, धर्मेंद्र कुमार को अधिक स्पष्ट करने के लिए पप्पू लिख दिया। मेरी बात समझ रहे ना, तो समझ में आ गया होगा, इससे बेस्ट आंसर मेरे पास है नहीं। एग्जाम्पल विश्वामित्र ने कह रहा है क्रोध में कांपते हुए ठहर जा, तो ये जो कोष्टक का प्रयोग हुआ है, ये कोष्टक में आप कोष्टक की बात करोगे। योजक चिन्ह से काफी बार एग्जाम में क्वेश्चंस मिलते हैं। योजक चिन्ह को हाइफन कहते हैं और योजक चिन्ह जो है समस्त पदों के मध्य में किया जाता है, बीच में। अब द्वंद्व में क्या है, द्वंद्व समास में क्या करोगे, द्वंद्व समास में योजक चिन्ह का प्रयोग आप करोगे। जैसे सुख दुख, लाभ हानि, दिन रात, यश अपयश, तन मन, है ना, तन मन धन। तो मैं कह सकता हूं कि आपको क्या लिखना है, योजक चिन्ह का केवल सिंबल बना लेना है, स्टार करके एक दो एग्जाम्पल लगा लेने हैं। मेरी बात समझ गए ना, बहुत जबरदस्त तरीके से हर हर चैप्टर में ज्यादा समय नहीं लगाना है भैया, क्योंकि बहुत पढ़ने को है। अवतरण या उदाहरण चिन्ह क्या है, अवतरण को हम कहते हैं कॉमा, इन्वर्टेड कॉमा कहते हैं। किसी की कही हुई बात को उसी तरह प्रकट करने के लिए अवतरण चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। जैसे उदाहरण के लिए मैं आपको बताता हूं, किसी की कही हुई बात को उसी तरह प्रकट करने के लिए अवतरण चिन्ह का प्रयोग करते हैं। जैसे जैसे अगर हम बात करें, तुलसीदास ने सत्य कहा कि पराधीन सपने सुख नाही। मेरी बात समझ रहे ना, अगर हम कोई भी वाक्य, जैसे अब्दुल कलाम साहब कोई वाक्य कहे गए, है ना, अब्दुल कलाम साहब की वाक्य आपको आपको याद होगा, सपने वो नहीं होते जो भैया नींद में देखे जाते हैं। मैं कह सकता हूं कि अगर मैं उसी वाक्य को लिखूं तो अब्दुल कलाम जी ने कहा और मैंने ऐसे इन्वर्टेड कामा में उस चीज को पूरे को बंद कर दिया, तो वो क्या होगा, अवतर या अवतरण या उदाहरण चिन्ह कहलाएगा। इन्वर्टेड कामा में उसी चीज को हम बंद कर देंगे। चलिए हम बात करेंगे, ये बहुत बार एग्जाम में देखा गया है, एब्रीविएशन साइन यानी लाघव चिन्ह का आपको सिंबल ही पूछा गया है। यहां पर देखिएगा, लाघव चिन्ह कैसा है, किसी बड़े तथा प्रसिद्ध शब्द को संक्षेप में लिखने के लिए उस शब्द का पहला अक्षर लिखकर उसके आगे शून्य लगा दिया जाता है। जैसे अगर हम डॉक्टर को डॉक्टर लिख देते हैं, लाघव चिन्ह आपको ऐसे लिखोगे अपने नोट्स में, आप लाघव चिन्ह लिखिएगा, आप लाघव विराम चिन्ह लिखिएगा, लाघव विराम चिन्ह लिख लो और उसके क्या, उसके कोष्टक में ऐसे लिख दीजिएगा यही चिन्ह है, ठीक है ना। इतना ही आपके एग्जाम में आएगा, और अगर नहीं आया तो आपको क्या करना है, आगे अपना स्टार बना के लिख लो कि किसी भी बड़े शब्द को छोटे में लिखना, उसको शून्य लगा देना, वही लाघव चिन्ह है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर एक और बढ़ा लो, डॉक्टर के आगे हम पूरा ना लिखकर केवल डॉक्टर, पंडित के आगे मैं पूरा ना लिखकर केवल पंडित, है ना, इंजीनियर के आगे हम केवल इंजी लिखकर जो है बिंदी लगा देते हैं। सिंपल सी बात समझ रहे ना, है ना। और अगर हम प्रो के आगे आपने देखा होगा प्रो लिखा होता है और नाम लिखा होता है, ऐसे ही हम कोई भी चीज़ हम लिखते हैं तो उसको अगर हम थोड़ा सा लिखकर शॉर्ट में बिंदी लगा देते हैं, वहाँ लाघव चिन्ह का यूज होता है।
विवरण चिन्ह क्या है? विवरण चिन्ह का एग्जाम्पल में बहुत बार क्वेश्चन आया है कि विवरण चिन्ह का आपको सिंबल बता देना है। साइन ऑफ फॉलोइंग की बात करेंगे तो मैं कह सकता हूँ विवरण चिन्ह का जो सिंबल होता है, आप अपने नोट्स में केवल विवरण चिन्ह लिखिएगा, आगे डैश मार के उसका यहाँ पर सिंबल बना दीजिएगा, है ना। अब कहाँ पर प्रयोग होता है? विवरण चिन्ह का प्रयोग वाक्यांश के विषय में कुछ सूचक निर्देश आदि देने के लिए किया जाता है। जब हम किसी चीज को निर्देशित करते हैं, किसी वाक्यांश को निर्देशित करते हैं, किसी व्यक्ति को निर्देश देते हैं या किसी सब्जेक्ट को निर्देश देते हैं, तो मैं कह सकता हूं वहां पर विवरण चिन्ह का प्रयोग होता है। जैसे आम के निम्न फायदे हैं, तो आम के निम्न फायदे हैं तो क्या फायदे हैं आगे लिखा जाएगा, ये कैसा है, ये ऐसा है, इस, इसका ये फायदा है। संज्ञा के तीन मुख्य भेद होते हैं, ये पहला भेद है, फिर दूसरा भेद है, फिर तीसरा भेद है। मेरी बात समझ रहे हैं ना? तो यहां पर क्या है, विवरण चिन्ह का मतलब होता है किसी भी वाक्यांश को हम स्पष्ट करने के लिए हम निर्देश देते हैं, तो वहां पर क्या होगा, हम निर्देशित करेंगे। चलिए आगे हम बात करेंगे रेखांकन चिन्ह। रेखांकन चिन्ह को हम अंडरलाइन कहते हैं। अंडरलाइन का मतलब क्या है कि अंडरलाइन वो वर्ड होता है, वो सिंबल होता है जिसमें हम नीचे जो है कोष्टक में अंडरलाइन लगा देते हैं। किसी भी वाक्य में महत्वपूर्ण शब्द पद वाक्य को रेखांकित करने के लिए, मेरी ध्यान से बात सुनिएगा, रेखांकन चिन्ह क्या होता है कि किसी भी, आपने देखा होगा कोई भी चैप्टर आप पढ़ रहे होते हो और चैप्टर पढ़ रहे होते हो तो उसमें कोई कठिन वर्ड है उसको अंडरलाइन आप कर लेते हो, है ना, या कोई किताब में आपको पहले से ही अंडरलाइन मिल जाता है। तो मेरी बात, अगर आप एग्जाम देने जाते हो तो उसमें कुछ वर्ड ऐसे होते हैं, आपसे कहता है अंडरलाइन शब्द का आपको अर्थ बताना है। इंग्लिश में पैसेज पढ़ते हो या हिंदी में पैसेज आप लगाते हो तो उसमें अंडरलाइन नीचे एक शब्द के आगे लिख दिया होता है, है ना। तो मेरी बात समझ रहे ना, किसी भी ऐसा महत्वपूर्ण शब्द जो पद हो सकता है, वाक्य हो सकता है, उसको रेखांकित करने के लिए हम अंडरलाइन का यूज। अब देखो अंडरलाइन तो बहुत सिंपल वर्ड है, आपको पता है, लेकिन अगर इसको हिंदी में लिखकर आ जाए रेखांकन चिन्ह का सिंबल क्या है, तो बच्चा परेशान हो जाएगा। तो अपने नोट्स में रेखांकन चिन्ह लिखिएगा और उसमें उसका सिंबल बना लीजिएगा, ठीक है ना, याद रखें। उदाहरण के लिए, उदाहरण के लिए अगर मैं कह दूं कि हरियाणा और उत्तर प्रदेश को यमुना नदी पृथक करती है, ठीक है ना। गोदान उपन्यास प्रेमचंद्र द्वारा लिखित सर्वश्रेष्ठ कृति है। अब इसमें तो लगा नहीं है, लेकिन मैं क्या करूं, मैं इसके नीचे यमुना के नीचे और प्रेमचंद्र द्वारा लिखित, अब प्रेमचंद्र के नीचे मैंने लगा दिया। मेरी बात समझ रहे ना, जब भी किसी व्यक्ति या किसी विशेष समुदाय के प्रति हम नीचे को विशेष स्थान देते हैं, विशेष शब्द के नीचे हम लाइन खींचते हैं, तो वो क्या है, अंडरलाइन कहलाता है, रेखांकन चिन्ह कहलाता है। हम लोग लास्ट स्टेज पर हैं, कुछ और बचे हुए हैं। पदलोप चिन्ह क्या है? जब वाक्य अनुच्छेद में कुछ अंश छोड़कर लिखना हो तो लोप चिन्ह कहलाता है। आपने देखा होगा ना, जैसे ओमिशन की बात करें या पदलोप चिन्ह की बात करें तो आपने डॉट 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 करके छोड़ दिया उसको, है ना। जैसे कोई भी वाक्य आता है तो आपने देखा होगा उस वही वाक्य अगर रिपीट हो गया तो आपने जो है लाइन लाइन करके छोड़ दिया, फिर दूसरे से लिखे, फिर वही अगर रिपीट होती लाइन तो उसको जो है डॉट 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 करके छोड़ दिया। जैसे राम ने मोहन को गाली दी, राम ने मोहन को गाली दी, डॉट डॉट डॉट। मेरी बात समझ रहे ना? कुछ ऐसा अंश जो आगे लिखा जा सके, मैं सामान उठा दूँगा पर आगे कुछ कहना चाहता उसने डॉट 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 कर दिया। मैं घर अवश्य चलूँगा लेकिन डॉट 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 पर तुम्हारे साथ यहाँ पर कुछ और कहना चाहता है। जब हम ऐसी वाक्य की बात करते हैं, जब हम कोई अंश छोड़ देते हैं, पद या वाक्य का अधूरा करते हैं, तो वहाँ पर पदलोप चिन्ह प्रयोग होता है। ठीक है, अगला है रिपीट पॉइंटर सिंबल, जिसको पुनरुक्ति सूचक चिन्ह कहा जाता है। पुनरुक्त सूचक चिन्ह की बात करें, यह एक सिम, एक जो है ब्रैकेट में दो यहाँ पर सिंबल होते हैं और दोनों दोनों क्या है, नीचे लगते हैं अल्प विराम की तरह। पुनरुक्त सूचक चिन्ह आपको सिंबल लिख लेना है और यह दोस्तों ऊपर लिखे किसी वाक्य के अंश को दोबारा लिखने से बचने के लिए किया जाता है, यह भी आपको याद रखना है। जब किसी क्वेश्चन में अगर आ जाए कि दोबारा लिखे हुए शब्द को ना लिखा जाए, उसके लिए हम उसके बदले में कौन सा जो है सिंबल यूज करते हैं, विराम चिन्ह, तो पुनरुक्त सूचक चिन्ह हम यूज करेंगे। क्लियर हुआ? अब लास्ट के पॉइंट पर हम चर्चा करेंगे विस्मरण चिन्ह या त्रुटि पूरक चिन्ह। बार बार एग्जाम में वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट, त्रुटि पूरक चिन्ह तो बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। जब भी हम कोई चीज लिखते हैं, जैसे नहीं कहते हैं कि राम चला गया, राम चला गया, और मुझे क्या लिखना था, आपने लिख दिया ये कॉपी में, और आपको लिखना यह था कि राम बाजार चला गया, और आपके पास जगह बीच में है नहीं, तो आप क्या करते थे ऊपर, आप ऊपर इसको जो है क्या करते थे, ऊपर जो है बाजार लिख देते थे। मेरी बात समझ रहे हैं ना, राम बाजार चला गया। तो मेरी बात समझने की बात इतनी है कि जब हम ये वाला सिंबल लगाते थे ना, ये त्रुटिपूर्णक है, त्रुटिपूरक है, क्योंकि हम जब वाक्य में भूल जाते हैं कि मुझे क्या लिखना होता है, तो मैं ये सिंबल लगाकर ऊपर लिख देता हूं। तो वही चीज है कि भूल जाने पर किया जाता है। जैसे राम जाएगा, श्याम रहते थे। अब देखो राम घर जाएगा, श्याम, श्याम किसके घर में रहते थे, अगर लिखना था राम बहुत चालाक लड़का था, ईमानदार लड़का था, तो मुझे ऊपर लिख देना है मैंने तुमसे वो बात नहीं की थी, अगर मैं ऊपर लिख दूं कुछ भी आ सकता है। तो मतलब क्या है, जब भी सेंटेंस में आप भूल जाते हो तो ऊपर आप जो है ये सिंबल लगा के ऊपर लिख देते हो, यहाँ लिख देते हो, यहाँ लिख देते हो। तो ये चीजें क्या है, त्रुटिपूर्ण है। दोस्तों पूरे वीडियो में बिना रुके, सांस बिना लिए पूरा चैप्टर पढ़ाए। हो सकता है आप लेट हो गए हो, लेकिन पूरा देखना, मजा आ जाएगा दोस्तों। और उम्मीद करते हैं इसके सारे क्वेश्चंस भी हम करा देंगे नेक्स्ट वीडियो में। और love you guys, thanks for watching video. Guruji world exam study channel को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि अगर शेर और शेरनी होंगे तो वीडियो आपने पूरा देखा होगा, और नहीं देखा होगा तो देख लेंगे और एग्जाम में फतेह कर जाएँगे। सभी चैप्टर पूरी तरीके से फिनिश होंगे, जिसकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। एक एक चैप्टर एग्जाम के पहले देख कर जाइएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, राष्ट्र हित में, मेरे हित में नहीं, केवल राष्ट्र हित में। वंदे मातरम, इंकलाब जिंदाबाद।